स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है Thomas Hill Green. तो Thomas Hill Green एक वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर इसको कहा जाता है। तो आज हम इसकी सबसे पहले बायोग्राफी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। देखिए बायोग्राफी में क्या है, इंग्लैंड को मिस्टेक, इंग्लैंड में मिस्टेक होगी। देखिए इंग्लैंड के सुप्रसिद्ध आदर्शवादी विचारक ग्रीन का जन्म 6 अप्रैल 1836 ईस्वी को यॉर्कशायर जिले में हुआ था, जो यूके में है। उसके पिता इंग्लैंड के चर्च के पादरी थे, जो स्पेशली एक पोस्ट होती है चर्च में, एक अधिकारी की पोस्ट होती है। ग्रीन पर अपने पिता के तीव्र धार्मिक उत्साह और नैतिकता का बहुत प्रभाव पड़ा। चौदह वर्ष की आय तक, आयु तक घर पर शिक्षा प्राप्त की। उसके बाद ग्रीन को रग्बी के विद्यालय में भेज दिया गया। पाँच वर्ष तक यहाँ तक शिक्षा मतलब पाने के बाद में जो उसकी स्टार्टिंग की जो एजुकेशन होती है उसको अचीव करने के बाद में ग्रीन 1855 में यानी कि 1855 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में उन्होंने आ, मतलब एक तरीके से वो एडमिशन एडमिशन उनका वहाँ पे हो गया। तो उन प्रविष्ट यानी कि प्रवेश ले लिया ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। देखिए यूके की सबसे मोस्ट फेमस अगर यूनिवर्सिटी की हम बात करते हैं, जो वर्ल्ड फेमस मानी जाती है वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है। तो उन्होंने अपना शेष जीवन यानी कि बाकी जो बचा उनका जो उनकी जो लाइफ थी वो इसी संस्था में व्यतीत की, यानी कि ये जो यूनिवर्सिटी है उन्होंने बाकी की लाइफ इसी में स्पेंड की। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करते हैं इनकी राइटिंग्स को लेकर। जो थॉमस Thomas Hill Green की जो राइटिंग्स थी, देखिए सबसे इनकी चार जो फेमस थी वही डिस्कस करेंगे। बाकी और बहुत सारी उन्होंने लिखी है लेकिन वो सब डिस्कस करने के लिए नहीं होती है। वो यूँ तो जो थिंकर होते हैं, फिलोसफर होते हैं, राइटर्स होते हैं, लिटरेचर होते हैं, ये बहुत ऐसी बुक होती है जो पब्लिश करते हैं, लिखते हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट होती है वो ही हम उनकी बुक्स में पढ़ते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले liberal legislation and freedom of contract. तो सबसे पहले बुक का जो यहाँ पे लिखी हुई है liberal legislation and freedom of contract, यानी कि यहाँ पे स्वतंत्रता के बारे में और एक उदारवादी जो कानून बनाने की जो लेजिस्लेटिव उसके बारे में थोड़ा सा इस बुक में उन्होंने डिस्कस करके बताया, एक्सप्लेन करके बताया। दूसरी है lectures on principle of political obligations. एक तरीके से यहाँ पे जो लेक्चर है वो प्रॉपर रूप से क्या उसके सिद्धांत है, यानी कि पॉलिटिकल ऑब्लिगेशंस के जो सिद्धांत है उन पर उन्होंने थोड़ा सा यहाँ लेक्चर दिया है। इस जो लेक्चर है ये प्रॉपर रूप से वो बुक के अंदर ही है और ये बुक का प्रॉपर नाम ही उन्होंने ये लिख दिया है, lecture on the principle of the political obligations. तीसरा यहाँ पे lectures on the English revolution. तो क्रांति के ऊपर भी एक बुक उन्होंने यहाँ पे लिखी है, जिस एक तरीके से फेमस भी होती है, क्योंकि जब हम जब आप सभी स्टूडेंट जब आपका एग्ज़ाम होगा और आप एग्ज़ाम में मतलब उस एग्ज़ाम को दोगे, रिटन में एग्ज़ाम होता है सेकेंड ईयर का, थर्ड ईयर में ऑप्शनल होता है, that is not important कि आप क्या हाईलाइट करोगे, बल बट जब आपका सेकेंड ईयर में यूनिवर्सिटी के जब आप एग्ज़ाम देते हो, जब आप इनकी जो भी राइटिंग्स होती हैं इनको आप हाईलाइट करके लिखते हो, किसी भी थिंकर के बारे में जब आप लिखते हो, हिल ग्रीन्स के रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आता है कि इसका क्रिटिसाइज विद क्रिटिसाइज के साथ इसको एक्सप्लेन करो, आलोचनात्मक वर्णन करो, तो आपको क्या करना होता है, पूरे प्रॉपर रूप से स्टार्टिंग से ही आपको वो लेकर के चलना होता है। जैसे बायोग्राफी, फिर बायोग्राफी के बाद जो उसकी मेन जो मेन इंपॉर्टेंट राइटिंग्स होती हैं, बुक्स वगैरह होती है, वो आपको हाईलाइट करनी होती है। हाईलाइट करने से क्या होता है, जो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है वो हम हाईलाइट करते हैं। एग्जामिनर पर काफ़ी अच्छा इंप्रेशन होता है, क्योंकि जब भी आपकी कॉपीज़ वगैरह चेक होती है तो वहाँ पे जो चीज़ हाईलाइट होती है सबसे ज़्यादा जो आ, हमारा आ, मतलब हम देखने की जो हमारी जो इंटरेक्शन है वो किन चीज़ों से बनता है हमारा इंटरेक्ट, एकदम से हम हाईलाइट वाली चीज़ों को वो एकदम से दिखेगी। तो इससे क्या फ़र्क पड़ेगा, इससे फ़र्क ये पड़ेगा कि जिस भी राइटर के बारे में आप लिख रहे हैं, अगर आपने आपने कोई चीज़ हाईलाइट की हुई यानी कि आपको उसके बारे में पता है, आपने बना बना के नहीं लिख लिया, आपने किसी से चीटिंग करके नहीं लिखा है, बल्कि आपने उसके बारे में पढ़ा है इसलिए उससे इसके बारे में आपने लिखा है। तो तीसरा यहाँ पे लेक्चर्स ऑन इंग्लिश रिवोल्यूशन हो गया। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है इनकी चार की चार बुक्स है, क्योंकि चारों की चारों ही तभी मैंने यहाँ पे लिखी हुई है। फोर्थ है यहाँ पे प्रो लेगोमना टू एथिक्स। देखिए ये थोड़ा सा स्पेनिश लैंग्वेज में है तो प्रोनाउंसिएशन थोड़ी इसकी ऐसी ही है। तो ये चारों की चारों जो बुक्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इनको जब भी आप अगर हिल ग्रीन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है, बेसिकली आ ही जाता है, अगर ऑप्शंस में कोई क्वेश्चन आए और आपको लिखना है तो ये जो चारों की चारों राइटिंग जो बुक्स है बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको हाईलाइट करना है। नेक्स्ट बात करते हैं पॉलिटिकल थॉट ऑफ ग्रीन। तो ग्रीन के राजनीतिक विचार क्या है? राजनीतिक विचार में भी जैसे लिबर्टी के बारे में वो बताता है कि रूसो और जो कैंट है कांट हैं उनकी तरह ही ग्रीन के द्वारा भी अपने राजनीतिक धारणाओं के प्रतिपादन का आरंभ, यानी कि जो भी उसका एवोल्यूशंस था, जो भी उसका मतलब जो प्रतिपादन दिया उन्होंने, उसकी स्टार्टिंग स्वतंत्रता की समस्याओं के साथ किया गया। तो ग्रीन के मतानुसार स्वतंत्रता न तो केवल हस्तक्षेप का अभाव मात्र है और न ही मनमानी करने की छूट, क्योंकि इसके अकॉर्डिंग कार्य करने की उस प्रवृत्ति यानी कि उस एक्टिविटी पर, उस नेचर पर ध्यान नहीं दिया जाता है जिसमें व्यक्ति की इच्छा संतुष्टि प्राप्ति करती है। एक ऐसे व्यक्ति को स्वतंत्र कैसे कहा जाता है जो मृत्यु की सीमा तक मद्यपान करता है या जुए द्वारा स्वयं अपने परिवार का विनाश करता है। तो यहाँ पे प्रॉपर रूप से ग्रीन ने अपने खुद के सेल्फ ओपिनियन से यहाँ पे बताया कि स्वतंत्रता क्या है। हम उस इंसान को स्वतंत्र नहीं मान सकते जो प्रॉपर रूप से आ, मतलब एक तरीके से मद्यपान करता है, यानी कि सिगरेट, शराब या जुआ, इस तरह की जो आ, एक तरीके से क्रूर एक्टिविटी में हम क्रूअल एक्टिविटी में हम इसको इन्वॉल्व कर सकते हैं। बहुत ही घटिया किस्म की जो एक्टिविटी होती है, जो एडिक्ट होते हैं इस तरह की चीज़ों के, जो एक तरीके से <clears throat> बहुत बड़ा कारण बनता है विनाश का। अगर वो इस तरह के विनाश में इन्वॉल्व हैं, अपने आप को अपनी लाइफ को इंक्लूड करते हैं तो प्रॉपर रूप से आप उन्हें प्रॉपर रूप से ये क्या, आप स्वतंत्र, आप उन्हें स्वतंत्र व्यक्ति नहीं कहोगे, क्योंकि वो किसी न किसी के अधीन हैं, वो एडिक्ट हैं, वो किसी के एडिक्ट हैं, मद्यपान के एडिक्ट हैं, जुए के एडिक्ट हैं, अपने परिवार का विनाश कर रहे हैं। तो ऐसे एडिक्ट व्यक्ति को हम स्वतंत्र नहीं बोल सकते। स्वतंत्र व्यक्ति वही होता है जो प्रॉपर रूप से स्वतंत्र होता है, जो किसी चीज़ का भी एडिक्ट नहीं है, एवं किसी भी चीज़ का। तो यहाँ पे स्वतंत्रता के बारे में बताया। नेक्स्ट है राइट्स, यानी कि अधिकार। स्वतंत्रता का प्रतिपादन करने के बाद ग्रीन अधिकारों का विवेचन करता है, एनालाइज करता है, और यहाँ लॉक की भांति ही एक हॉब्स लॉक जो रूसो है, जिन्होंने सोशल कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बताया है, तो उनके ही अको मतलब उन्हीं की तरह अधिकारों को प्राकृतिक और स्वाभाविक ना मानकर, यानी कि कोई अधिकार उनके अकॉर्डिंग कोई नेचुरल नहीं है, कोई आपका स्वाभाविक नहीं है, तो समाज द्वारा व्यक्ति को समाज के हितों को भली भांति संपादित करने की दृष्टि से दी गई ऐसी सुविधाओं को वो मानता है कि जो जो हमारे राइट्स हैं वो सोसाइटी द्वारा व्यक्तियों को सोसाइटी के हितों को करने के लिए उनको दिए जाते हैं, जिन्हें समाज ने अपने कल्याण के लिए स्वीकार किया है। देखिए, जितने भी राइट्स होते हैं, स्पेशली वेलफेयर स्टेट में, उन राइट्स का अपना एक अलग इम्पोर्टेंस होती है, अपनी अलग एक अलग जगह होती है। अगर अधिकार समाज में, समाज द्वारा हो या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन या गवर्नमेंट द्वारा या कॉन्स्टिट्यूशन द्वारा लोगों को दिए जाते हैं और लिमिटेशन में उन चीज़ों का यूज़ किया जाता है और प्रॉपर रूप से सभी सिटीजन, सभी नागरिक उन अधिकारों का सही तरीके से यूज़ करते हैं, तो क्या होता है, दूसरी तरफ से जो रिजल्ट निकलता है वो यही निकलता है कि एक अच्छा समाज क्रिएट कर सकते हैं वो लोग, एक अच्छा वेलफेयर स्टेट क्रिएट कर सकते हैं। क्योंकि जब तक लोगों को अपने राइट्स ही नहीं पता होंगे तब तक वो वहाँ पे कुछ भी ऐसा एक्टिविटी नहीं कर पाएंगे। वो एक ऐसी लाइफ में अपने आप को रख रखते हैं ऐसे लोग जिन्हें राइट्स नहीं पता होता है कि बस सुबह उठ गए, खाना खा लिया, कुछ जिस काम को मतलब वो करते हैं अपनी लाइफ को स्पेंड करने के लिए वो काम कर लिया, फिर रात को सो गए, वो यहीं तक है। उनसे अगर आपको पूछेंगे तो राइट्स क्या है, राइट्स की डेफिनेशंस क्या है, तो नथिंग इम्पॉसिबल, वो उन्हें कुछ नहीं पता है। तो वो समाज के मतलब समाज का एक वर्ग होते हुए, समाज में रहते हुए उन्हें सोसाइटी का कोई वहाँ पे ऐसी मतलब जानकारी नहीं होती है। तो यहाँ पे जो ग्रीन है, ग्रीन ने प्रॉपर रूप से थोड़ा सा अधिकार के बारे में बताया कि वो अधिकार क्या होता है। तो प्रॉपर रूप से हमें समाज द्वारा जो व्यक्ति को दिया जाता है समाज के हितों के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट इन्होंने बताया है पनिशमेंट थ्योरी इन्होंने दी है, दंड संबंधी सिद्धांत उन्होंने दिए हैं। देखिए, दंड संबंधी सिद्धांत उन्होंने तीन टाइप में यहाँ पे बताया है कि प्रतिशोधात्मक, एक निवारक और एक सुधारात्मक। तो इन्हीं वर्ड से इनका मीनिंग निकलता है। प्रतिशोध का मतलब क्या होता है, आप किसी से बदला लेने वाली, यानी कि दंड जो होता है अगर आ, मतलब किसी के साथ कोई मतलब क्राइम होता है तो बदले में वो उसको मतलब अपना बदला उतारने के लिए उसके साथ क्राइम करता है, तो वो भी एक क्राइम की ही श्रेणी में आता है। दूसरा निवारक सिद्धांत, निवारक सिद्धांत का मतलब ये होता है जब भी आप कोई क्राइम करते हो तो उस क्राइम का क्या पनिशमेंट है या जो क्राइम होने वाला है उसका क्या निवारक है, उपाय जो होता है वो इस थ्योरी के अकॉर्डिंग यहाँ पे उन्होंने थोड़ा सा डिस्कस किया है। यानी कि डिटरेंट थ्योरी, एक निवारक, एक उपाय सुझाना, किसी भी दंड के लिए क्या उपाय हो सकता है। तीसरा है सुधार, सुधार सिद्धांत। देखिए रिफॉर्मेटिव थ्योरी, रिफॉर्मेटिव थ्योरी वो होती है जब भी कोई क्राइम होता है उसके बाद किसी को आ, मतलब दंड दिया जाता है, वो वो क्राइम के अकॉर्डिंग उनको दंड वहाँ पे रखा जाता है, तो उस दंड की व्यवस्था में उस, उस दौरान जब वो दंड, जब वो पनिशमेंट उसको मिलता है, उस पनिशमेंट को वो वहाँ पे आ, मतलब उसको वो वहाँ पे निक, उस पनिशमेंट को वो वहाँ पे उसको दिया जाता है, तो उस दौरान जो उसकी लाइफ होती है उस लाइफ में उसको कितना सुधार सकते हैं, तो इस थ्योरी के अकॉर्डिंग थोड़ा सा यहाँ पे डिस्कस करने करते हुए उन्होंने यहाँ पे बताया है। तो प्रॉपर रूप से हमने आज जो डिस्कस किया वो Thomas Hill Green के बारे में, उनके विचार, पॉलिटिकल व्यूज़ जो राइट्स के बारे में, स्वतंत्रता के बारे में या पनिशमेंट सिद्धांत थ्योरी के बारे में उन्होंने यहाँ पे बताया। Thank you.